uttar pradesh की सियासत में मचे उठापटक की चर्चा इन दिनों lucknow से लेकर दिल्ली तक खूब हो रही है। चाहे वो भारतीय जनता पार्टी में योगी आदित्यनाथ बनाम केशव प्रसाद मौर्य में पड़ी फूट की हो या फिर akhilesh yadav के नेता प्रतिपक्ष चुनने के फैसले की हो। नेता प्रतिपक्ष चुनने पर akhilesh yadav ने mata prasad pandey का नाम आगे कर दिया। इसके साथ ही देश की सियासत में एक बार फिर से akhilesh yadav की नीतियों पर सवाल उठने लगे। जो akhilesh yadav PDA के तहत जिस तरीके से राजनीति साधते हुए लोकसभा चुनाव में आ, सबसे बड़ी पार्टी uttar pradesh में बनकर उभरते हैं और देश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरते हैं, अब वही akhilesh yadav PDA से ऊपर उठकर सवर्ण जाति से mata prasad pandey का नाम आगे कर देते हैं। और इसी पर कहीं ना कहीं Mayawati ने अब कई सवाल खड़े कर दिए हैं। Mayawati ने सीधे तौर पर akhilesh yadav पर हमला बोला है। Mayawati ने आखिर कहा क्या है, जरा सुनिए। बसपा सुप्रीमो ने सपा अध्यक्ष के फैसले पर नाखुशी जताते हुए PDA को गुमराह करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि सपा में जाति विशेष को छोड़कर बाकी PDA के लिए कोई भी जगह नहीं है। बसपा सुप्रीमो ने एक्स पर लिखा कि सपा मुखिया ने लोकसभा चुनाव में खासकर संविधान बचाने की आड़ में यहां PDA को गुमराह करके उनका वोट जरूर हासिल किया, लेकिन यूपी विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष जो है बनाने में जो इनकी उपेक्षा की गई, यह भी सोचने की बात, जबकि सपा में एक जाति विशेष को छोड़कर बाकी PDA के लिए कोई जगह नहीं है। ब्राह्मण समाज की तो कतई नहीं, क्योंकि सपा व भाजपा सरकार में जो इनका उत्पीड़न व उपेक्षा हुई है वह किसी से छुपा नहीं है। वास्तव में इनका विकास एवं उत्थान केवल बीएसपी सरकार में ही हुआ है, अतः ये लोग जरूर सावधान रहें। दरअसल जिस तरीके से Mayawati ने कहीं ना कहीं यह आरोप akhilesh yadav पर लगाया है कि akhilesh yadav ने पूरा का पूरा लोकसभा चुनाव PDA के तहत लड़ा, यानी पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक। लेकिन अब जब uttar pradesh की सियासत में होने वाले 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की करें तो इस वक्त कहीं ना सवर्ण जाति से जो है mata prasad pandey का नाम आगे कर दिया। और mata prasad pandey का नाम कहीं ना कहीं चौंकाने वाला इसलिए भी था क्योंकि यूपी की सियासत में शिवपाल सिंह यादव की चर्चा हो रही थी कि सपा का नेता प्रतिपक्ष की भूमिका जो है वो शिवपाल सिंह यादव निभाएंगे। शिवपाल सिंह यादव मुलायम सिंह यादव के भाई और akhilesh yadav के चाचा हैं, लेकिन akhilesh yadav ने चौंकाने वाला फैसला दिया और जिस तरीके से mata prasad pandey का नाम आगे किया नेता प्रतिपक्ष के लिए, आपको बता दें कि इटवा से जो है ये विधायक हैं जो mata prasad pandey हैं और 7 बार विधायक रह चुके हैं। इसके साथ ही मुलायम सिंह यादव यानी samajwadi party की जो स्थापना थी वहां से कहीं ना कहीं mata prasad जो पांडे हैं वो जुड़े हुए हैं। और जिस तरीके से देखा जाए तो mata prasad pandey जो है वो विधानसभा स्पीकर भी रह चुके हैं और एक बड़े चेहरे हैं, 81 साल इनकी उम्र है और अनुभवी नेता हैं। और akhilesh yadav का यह फैसला इसलिए भी कई मायने इसके निकलते हैं कि एक कि जो सवर्ण जाति है वो कहीं ना कहीं इस वक्त भारतीय जनता पार्टी से नाराज है और इसी चलते akhilesh yadav ने सवर्ण जाति की जो कह सकते हैं भूमिका को बढ़ाने के लिए, स्वर्ण जाति की कह सकते हैं कि भागीदारी को बढ़ाने के लिए akhilesh yadav ने यह बड़ा दाव खेला है। और माना यही जा रहा है कि PDA तो akhilesh yadav के साथ है ही, यानी पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक akhilesh yadav के साथ जुड़ ही गया है। लेकिन अब akhilesh yadav ने एक कदम आगे बढ़ाते हुए mata prasad pandey का नाम इसलिए आगे किया है क्योंकि जो वोटर्स, जो ब्राह्मण वोटर्स भारतीय जनता पार्टी से नाराज हैं, वो कहीं ना कहीं samajwadi party के साथ जुड़ते हुए नजर आए, samajwadi party के, पार्टी को जो है समर्थन दे और akhilesh yadav को समर्थन मिले। इससे कहीं ना कहीं akhilesh yadav ने एक तीर से दो निशाने की जो बात है वो कहीं ना कहीं कहते हुए नजर आए हैं, यानी एक तीर से दो निशाना मारा है। हालांकि ये निशाना कितना सटीक होगा ये आने वाले 10 सीटों पर विधानसभा के उपचुनाव में पता चल जाएगा, क्योंकि देखा जाए तो इस वक्त सपा की जो मजबूती है वो उपचुनाव में भी है और लोकसभा चुनाव में तो खैर हमने देखा ही कि 37 सीटों पर samajwadi party ने जबरदस्त जीत की और खास तौर पर अयोध्या के अंतर्गत आने वाली फैजाबाद सीट पर भी जीत कई मायने हैं। लेकिन जिस तरीके से mata prasad pandey का नाम आगे किया गया है, इसको लेकर के Mayawati ने खुले तौर पर हमला बोला है। Mayawati ने यह आरोप लगाया है कि akhilesh yadav ने कहीं ना कहीं PDA के तहत संविधान बचाने की नीति के तहत जो पूरा का पूरा चुनाव था वो लड़ा और जीत भी हासिल की, प्रचंड बहुमत भी हासिल की और प्रदेश की पहली नंबर की पार्टी बनकर उभरी। लेकिन अब जब उपचुनाव है तो सवर्ण जाति के नेता प्रतिपक्ष बनाने, बना दिया। इसको लेकर के कहीं ना कहीं Mayawati ने हमला बोला है और जाहिर सी बात है कि akhilesh yadav के इस फैसले पर सवाल उठ रहे हैं। लेकिन वहीं अगर बात करें हम शिवपाल सिंह यादव की, आ, कह सकते हैं कि नाराजगी की या फिर तमाम तरह की जो अटकलें इस वक्त uttar pradesh की राजनीति में लगाए जा रहे हैं, तो आपको बता दें कि सपा के विधायकों की तरफ से लगातार इस बात के दावे किए जा रहे हैं कि शिवपाल सिंह यादव की कहीं ना कहीं हामी थी। शिवपाल सिंह यादव ने जो कहीं ना कहीं इस पर जो है सहमति जताई है, इसी वजह से mata prasad pandey का नाम नेता प्रतिपक्ष के रूप में आगे किया गया है। हालांकि uttar pradesh की राजनीति में इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं कि कहीं ना कहीं शिवपाल सिंह यादव अखिलेश के इस फैसले से नाखुश हैं। आने वाले समय में वो भी कहीं ना कहीं बगावती तेवर अपना सकते हैं। हालांकि अभी तक सपा की तरफ से या फिर शिवपाल सिंह यादव की तरफ से इस तरह की कोई भी बात नहीं कही गई है। हालांकि आने वाले दिनों में इस बात में कितनी सच्चाई है वो हम जान सकेंगे। बहरहाल देखा जाए तो कहीं ना कहीं uttar pradesh की सियासत में एक बड़ा बदलाव किया है akhilesh yadav ने और जिस तरीके से सवर्ण जाति से mata prasad pandey का नाम आगे किया गया, देखना होगा कि क्या akhilesh yadav का यह तीर सटीक निशाने पे बैठता है या फिर नहीं, क्योंकि ब्राह्मण वोट जो है वो कहीं ना कहीं काफी ज्यादा मायने रखता है भारतीय जनता पार्टी के लिए। लेकिन इस बार देखा गया कि ब्राह्मण और राजपूत जो समुदाय है, जो वोटर्स हैं, वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से नाराज बताए जा रहे हैं। इतना ही नहीं, आपने देखा होगा कि अमेठी में लोकसभा चुनाव के दौरान जो राजपूत वोटर्स थे वो जगह-जगह पर जाकर लोगों को कस्में खिला रहे थे और कहीं ना कहीं इस बात की कसम खिला रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देना। हालांकि उनका मानना यह था कि जिन्होंने महिलाओं का अपमान किया, जिन्होंने महिलाओं के लिए मुद्दे नहीं उठाए, खासतौर पर स्मृति ईरानी और बृजभूषण शरण सिंह के लिए, उनको हम वोट नहीं देंगे, उनको हम समर्थन नहीं देंगे। और यही वो बड़ी वजह है कि akhilesh yadav को इस बार जो है कहीं ना कहीं प्रचंड बहुमत मिली, कई सीटों पर जो है सैंतीस सीटों पर जीत हासिल की और भारतीय जनता पार्टी जिस बात के दावे कर रही थी वो पूरा का पूरा दावा जो है वो कहीं ना कहीं जमीनी तौर पर सही साबित नहीं हुआ। भारतीय जनता पार्टी महज तैंतीस सीटों पर निपट जाती है। इसके बाद से देखा गया भारतीय जनता पार्टी में लगातार जो है स्थिति बिगड़ती हुई नजर आ रही है। केशव प्रसाद मौर्य बनाम योगी आदित्यनाथ की लड़ाई जो है वो नए तुल पकड़ती हुई नजर आ रही है और इसकी चर्चा हो रही है कि क्या अब सीएम योगी की जो कुर्सी है वो उनके हाथ से जाने वाली है। आप देखें कि जिस तरीके से जो तस्वीर इस वक्त uttar pradesh की राजनीति से आ रही है कि कहीं ना कहीं कल जब बैठक हुई थी तो योगी आदित्यनाथ भी उस बैठक में शामिल थे, लेकिन देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं अब जो भारतीय जनता पार्टी है वो मनोज पांडे को अब डिप्टी सीएम का पद सौंपना चाहती है ब्रजेश पाठक को हटाकर। लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए तो मनोज पांडे वो शख्स हैं जिन्होंने राज्यसभा के चुनाव के दौरान samajwadi party से बगावत करके और वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए थे, भारतीय जनता पार्टी को समर्थन दे दिया था। लेकिन इस वक्त जो uttar pradesh की मौजूदा राजनीतिक जो आ, कह सकते हैं हालात हैं वो कहीं ना कहीं दोनों ही तरफ या फिर विपक्ष और पक्ष दोनों ही तरफ कहीं ना कहीं हालात जो है वो बेहद नाजुक बताए जा रहे हैं। खासतौर पर जिस तरीके से akhilesh yadav ने फैसला ये लिया है इसको लेकर के लगातार अब देखना होगा कि सपा में फूट पड़ती है या फिर कहीं ना कहीं वाकई में शिवपाल सिंह यादव ने इस पर हामी भर दी है। दूसरी तरफ केशव प्रसाद मौर्य और योगी आदित्यनाथ के रिश्ते पर कि माना यही जा रहा है कि केशव प्रसाद मौर्य जिस तरीके से बैठकों पर बैठकें कर रहे हैं, तमाम सहयोगी दलों से मिल रहे हैं, वहीं योगी आदित्यनाथ लगातार संजय निषाद, ओपी राजभर और जो विधायक, सांसद, मंत्री, समर्थक, कार्यकर्ता जितने भी लोग हैं उनसे कहीं ना कहीं मिलते हुए नजर आ रहे हैं और ये कहीं ना कहीं एक शक्ति प्रदर्शन है। लेकिन इसकी जो भनक है वो दिल्ली तक लग चुकी है और दिल्ली में योगी आदित्यनाथ और केशव प्रसाद मौर्य के इस खटपट को लेकर क्या फैसला लेते हैं आलाकमान, यह भी कहीं ना कहीं देखने वाला, देखने वाली बात होगी। फिलहाल Mayawati के इस आरोप को लेकर आपकी क्या राय है? क्या वाकई में akhilesh yadav ने mata prasad pandey का नाम आगे करके गलती कर दी है? क्या PDA अब उनसे पिछड़ता हुआ नजर आएगा? क्या वाकई में akhilesh yadav ने PDA को धोखा दिया है? आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।